Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों, हमने railway NTPC group D परीक्षा के लिए क्रैश कोर्स स्टार्ट कर दिए हैं और इस क्रैश कोर्स में हम देखेंगे साइंस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। देखिए दोस्तों, होता क्या है, railway NTPC group D परीक्षा में लगभग 70 से 80% क्वेश्चन रिपीट करते हैं, यानी प्रीवियस ईयर से पूछे जाते हैं। दोस्तों, अगर आप सारे पेपर तैयार कर लेते हैं तो आपके 70 से 80% क्वेश्चन यहाँ से तैयार हो जाएंगे। और मैं आपको बताते चलूँगी कि कौन-कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कौन-कौन से क्वेश्चन ज़्यादा रिपीट होते हैं। दोस्तों, ये SSC maker के द्वारा एक स्पेशल E-book लॉन्च की गई है जो railway NTPC group D और अदर एग्जाम्स के लिए बहुत ही अच्छी E-book है। और इस E-book में दोस्तों आपको जो है 1500 प्लस क्वेश्चंस मिलेंगे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो हमेशा आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और इसमें दोस्तों आपको साइंस के 20 सेट, ठीक है, जनरल अवेयरनेस के 20 सेट, G S one liner के 25 सेट और मो-, अ, जो Maths है, Maths के 110 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, Reasoning के 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है दोस्तों, जो पूरी तरीके से डिटेल वे में सॉल्व किया हुआ है। आपको समझने में Maths Reasoning में कहीं पे भी समस्या नहीं होगी। और हम आपको बता दें इस E-book को लेंगे कहाँ से, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में, जिसकी कीमत है दोस्तों मात्र उनचास रुपये, ठीक है। और ये लिमिटेड टाइम के लिए है दोस्तों। ये जो E-book है दोस्तों पीडीएफ नोट्स की तरह है, आपके मोबाइल में ही डाउनलोड हो जाएगी। अगर आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या भी होती है तो ये SSC maker का कस्टमर केयर नंबर है जो है seven zero eight zero one zero eight triple five. आप इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं, ठीक है, कॉल करके बात भी कर सकते हैं। तो ये देखिए क्रैश कोर्स का 44 वीडियो है। तो आइए शुरू करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसी अवरोध की कोर यानी किनारे से प्रकाश का मुड़ना क्या कहलाता है? तो दोस्तों वह कहलाता है विवर्तन, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रकाश के चिकन पृष्ठ से टकराकर वापस लौटने की घटना को क्या कहते हैं? तो बताइए क्या कहलाता है वह? वह है दोस्तों प्रकाश का परावर्तन, ठीक है दोस्तों। जब कोई प्रकाश की किरण किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो परावर्तक पृष्ठ से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट जाती है। और ये जो घटना होती है इस घटना को कहते हैं प्रकाश का परावर्तन, याद रखिएगा दोस्तों। हमारा थर्ड क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी घटना प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित नहीं होती? यहाँ पे दोस्तों नहीं पूछ रहा है वह कौन सी घटना है जो प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित नहीं होती, तो वह क्या है दोस्तों? ध्रुवण, ठीक है। हमारा फोर्थ क्वेश्चन है दोस्तों, जब कांच की छड़ की रेशम से रगड़ा जाता है तो छड़ क्या हो जाती है? बताइए। तो दोस्तों तब क्या होता है? धनावेशित हो जाती है, ठीक है। जब कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो छड़ क्या हो जाती है? धनावेशित। ओके दोस्तों, हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, फैराडे का नियम संबंधित है, बताइए किससे रिलेटेड है? तो दोस्तों वह है विद्युत अपघटन से, ठीक है। दोस्तों 1834 में, ठीक है, 1834 में जो है फैराडे ने विद्युत रसायनज्ञ से संबंधित अपने कुछ संख्यात्मक प्रेक्षणों को प्रकाशित किया और इन्हें जो है फैराडे के विद्युत अपघटन के नियम कहते हैं, यानी कि फैराडेज लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत बल्ब के तंतु के निर्माण में टंगस्टन का प्रयोग होता है क्योंकि इसका क्योंकि इसका दोस्तों उच्च गलनांक होता है, ठीक है, इसलिए विद्युत बल्ब के तंतु के निर्माण में टंगस्टन का प्रयोग होता है। हमारा सेवन्थ क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन अनुचुंबकीय पदार्थ है? मैंने आपको पहले भी बताया था दोस्तों, वह क्या है? ऑक्सीजन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत चुंबकीय प्रेरणा के नियमों का उपयोग निम्न में से किसको बनाने में उपयोग किया गया है? तो दोस्तों वह क्या है? जनित्र, ठीक है। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो SSC maker को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसी चुंबकीय पदार्थ को विचुंबकीय किया जा सकता है, बताइए कैसे? तो दोस्तों किसी चुंबकीय पदार्थ को विचुंबकीय कब किया जा सकता है? गर्म करने पर, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन वहन करता है, बताइए। तो वहन क्या करता है? एक यूनिट ऋणावेश, ठीक है। चार्ज इस पे किसका होता है दोस्तों? नेगेटिव का, यही यहाँ पे पूछ रहा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से क्या एक मिश्रण नहीं है? मिक्सचर बता रहा है इनमें से क्या नहीं है, तो दोस्तों वह है ग्रेफाइट, ठीक है। ये जो होता है दोस्तों प्योर कार्बन है, कार्बन से निर्मित। इसके अलावा कांच, पीतल, स्टील दोस्तों ये सब मिक्सचर है, ठीक है, आप जानते ही होंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भोजन में विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? बताइए उस रोग का नाम। तो वह है दोस्तों विटामिन डी की कमी से होता है रोग रिकेट्स, ठीक है। स्कर्वी, बेरी बेरी और रतौंधी ये किस विटामिन से होता है, या मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। हमारा थर्टीन क्वेश्चन है दोस्तों, किसी तत्व के समस्थानिकों में भिन्नता का कारण है उनमें निम्नलिखित की संख्या का भिन्न होना। तो दोस्तों वह क्या है? वह है न्यूट्रॉन, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जल की स्थायी कठोरता दूर करने के लिए यह विधि नहीं अपनाई जा सकती।
बताइए इनमें से कौन सी विधि है जिसमें जल की स्थायी कठोरता का कठोरता जो है दूर करने के लिए उपयोग नहीं होता? तो दोस्तों वह क्या है? वह है दोस्तों आसवन। ठीक है, इसके अलावा सोडियम कार्बोनेट मिलाना, कास्टिक सोडा मिलाना, उबालना, इसके द्वारा जो है दोस्तों जल की स्थायी कठोरता को दूर किया जा सकता है। ठीक है, और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। हमारा फिफ्टीन क्वेश्चन है दोस्तों, तापमान को ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से कम करने के लिए बर्फ में मिलाया जाने वाला पदार्थ कौन सा है? तो दोस्तों वह है सोडियम क्लोराइड। ठीक है, तापमान को ज़ीरो डिग्री से कम करने के लिए बर्फ में क्या मिलाया जाता है? Sodium chloride. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, स्टेनलेस इस्पात बनाने के काम आने वाले धातुओं का युग्म क्या है? तो दोस्तों वह है क्रोमियम और इस्पात। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत चुंबकों में निम्नलिखित धातु काम आती है। तो वह कौन सी धातु है? वह है दोस्तों नर्म लोहा। ठीक है, हमारा एटीन क्वेश्चन है दोस्तों, मधुमेह से ग्रस्त रोगियों के मूत्र के नमूने में क्या होता है? तो दोस्तों वह होता है ग्लूकोज। ठीक है, जिसके कारण हमें मधुमेह का पता चलता है कि जो वो व्यक्ति है मधुमेह से ग्रस्त है या नहीं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, संक्रामक रोगों को रोकने के लिए दी जाने वाली औषधि का नाम क्या है? तो दोस्तों वह क्या है बताइए? वह है सल्फाथियाजोल। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विटामिन सी क्या है? तो आप जानते ही होंगे दोस्तों वह क्या है, एस्कॉर्बिक अम्ल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, डायनासोरों का सुनहरा काल किस महाकल्प को कहते हैं? तो दोस्तों वह क्या है, मिसोजोइक काल। ठीक है, जो सुनहरा काल था डायनासोर का वह क्या था, मिसोजोइक काल। और दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC maker को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, चट्टानों पर रंगीन चित्रकारी सर्वप्रथम किसने की? तो वह कौन थे बताइए? वह दोस्तों क्रीमेगनॉन मानव। ठीक है, क्रीमैग्नॉन मानव जो है दोस्तों आधुनिक मानव दक्षिणी फ्रांस में क्रेमैग्नॉन नामक स्थान से वर्तमान मनुष्य के निकटतम पूर्वजों के जीवाश्म प्राप्त हुए हैं और इन्हें जो है क्रोमैग्नॉन मानव अथवा आधुनिक मानव कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों इनकी अस्थियों से न केवल इनके लंबे, सुडौल, सुदृढ़ और बुद्धिमान होने का आभास होता है, और क्या होता है, यूरोपीय जातियों से इन्हें पृथक कर सकना अत्यंत कठिन हो जाता है। ठीक है, और जो चित्रकला थी उसमें इनकी क्या थी दोस्तों, ये जो इनकी चित्रकला थी इनमें उन्नति पर थी वो। ठीक है, हमारा नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पैलेंटोलॉजी अध्ययन है किसका है बताइए? तो वह है दोस्तों जीवाश्मों का। ठीक है, जीवाश्मिकी या जीवाश्म विज्ञान या पैलेंटोलॉजी भौमिकी की वह शाखा है जिसका संबंध भौमिकी भौमिकी युगों के उन प्राणियों और पादपों के अवशेषों से है जो अब भूपट्टी के शैलों में ही पाए जाते हैं। दोस्तों जो जीवाश्मिकी है इसकी परिभाषा देते हुए ट्वेव होफेल और आक ने लिखा है, जीवाश्मी वह विज्ञान है जो आदिम पौधे और जंतुओं के अश्मीभूत अवशेषों द्वारा प्रकट भूतकालीन भूगर्भिक युगों के जीवन की व्याख्या करता है। और यह इस प्रकार दोस्तों क्या स्पष्ट होता है कि जो जीवाश्म है विज्ञान आदिकालीन जीव जंतुओं का जो है अश्मीभूत अवशेषों के आधार पर अध्ययन करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव की उत्पत्ति किस युग में हुई थी? तो दोस्तों मानव की उत्पत्ति कब हुई थी बताइए, किस युग में? तो वह हुई थी प्लायोसीन वाले युग में। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव विकास कहाँ हुआ? तो आप जानते हैं दोस्तों वह कहाँ हुआ था? मध्य एशिया में। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस अवस्था में एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिस रोग गर्भपात कर सकता है? तो वह है दोस्तों आर एच प्लस पति तथा आर एच माइनस पत्नी। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आधुनिक मानव के अभिनव पूर्वज कौन थे? तो मैंने आपको दोस्तों बताया वह कौन थे? क्रोमैग्नॉन मानव। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जीवन की उत्पत्ति किस महाकल्प में हुई? तो दोस्तों जीवन की उत्पत्ति जो है प्री कैम्ब्रियन में हुई थी। ठीक है, हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आयोडीन युक्त नमक की मानव शरीर में क्या भूमिका है? आप जानते हैं दोस्तों इसका रिलेशन किससे है? थायराइड ग्रंथि के कार्य का नियमन करना। ओके, हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन आधुनिक मानव का सबसे निकट संबंधी है? सबसे क्लोज बताना है दोस्तों मानव के कौन है? तो आप जानते हैं दोस्तों वह क्या है? गोरिल्ला। ठीक है, तो दोस्तों ये थे क्रैश कोर्स में साइंस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और SSC maker को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।